108 मेगापिक्सल का कैमरा Realme 11 5G के अंदर मिलता है। पर अगर आप Realme 11 5G camera purpose के हिसाब से खरीदने की सोचो तो सबसे पहले ये वीडियो देख लो, क्योंकि मैं यहां पे लेकर आया हूं Realme 11 5G के कैमरा और वीडियो सैंपल, जिनकी मदद से आपको Realme 11 5G खरीदते समय मदद होने वाले। तो बिना समय गवाए शुरू करते आज का वीडियो। देखिए दोस्तों, नो डाउट 108 मेगापिक्सल का यहाँ पे कैमरा Realme 11 5G के अंदर हमें प्रोवाइड किया गया है। तो हम सबसे पहले मेन कैमरा के फोटोग्राफ्स को ही यहाँ पे टेस्ट करेंगे। तो ये कुछ फोटोग्राफ्स है जो Realme 11 5G के मेन कैमरा से कैप्चर किए गए हैं। तो यहाँ पे ये सबसे पहली फोटोग्राफ देखिए, अब ये थोड़ा लो लाइट कंडीशन में, मतलब शाम के वक्त लिया हुआ फोटोग्राफ है और इसके अंदर आपको स्काई को और फोरग्राउंड को देखना ही चाहिए। इनके कलर्स को थोड़ा ठीक ठाक कैप्चर करने की कोशिश यहाँ पे Realme 11 5G ने की है, यही मैं यहाँ पे कहूंगा, क्योंकि उतना परफेक्ट कलर कैप्चरिंग मुझे यहाँ पे Realme 11 5G के 108 मेगापिक्सल के कैमरा से नहीं दिख रहे। बाकी डिटेलिंग वगैरह ठीक ठाक है और यहाँ पे पेड़ का कलर वगैरह आप यहाँ पे चेक ही कर सकते हो। हाँ, एक बात नोट करिए दोस्तों, इस इमेज के अंदर थोड़ा शैडोज के ऊपर ध्यान दीजिए, शैडोज को थोड़ा डार्कर करने की कोशिश जरूर से Realme 11 5G के 108 मेगापिक्सल के कैमरा ने की है। यहाँ पे इस फोटो के अंदर भी देखिए, अब देखिए ये बस पास आने के बाद में लिया हुआ फोटोग्राफ है, तो थोड़े फेंट कलर तो यहाँ पे 108 मेगापिक्सल का कैमरा जरूर से कैप्चर करता है, ये मैं यहाँ पे कहूंगा। इस फोटोग्राफ के अंदर देखिए दोस्तों, अब यहाँ पे भी देखिए दोस्तों सेम ही बात आप नोट करोगे, डार्कर साइड में और भी ज्यादा डार्क करने की कोशिश Realme 11 5G का मेन कैमरा करता है। इस फोटोग्राफ में देखिए दोस्तों, अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे थोड़ी लाइटिंग कंडीशन अच्छी थी, दिन में लिया हुआ फोटोग्राफ है, तो यहाँ पे डिटेलिंग वगैरह ठीक ठाक Realme 11 5G के कैमरा ने कैप्चर की है। और यहाँ पे ऊपर स्काई का कलर और नीचे फोरग्राउंड का कलर भी देखिए, यहाँ पे स्काई का कलर भी एकदम परफेक्ट कैप्चर करने की कोशिश Realme 11 5G के कैमरा ने की है। मतलब लो लाइट में थोड़ा लो परफॉर्म करता है, यही मैं यहाँ पे Realme 11 5G के कैमरा के बारे में बात करूंगा। चलिए दोस्तों, कुछ मैक्रो फोटोग्राफ भी हमने यहाँ पे कैप्चर किए हैं, तो मैक्रो फोटोग्राफ भी मैं यहाँ पे Realme 11 5G के आपको दिखा देता हूं। तो ये कुछ मैक्रो फोटोग्राफ्स है जो Realme 11 5G के कैमरा से कैप्चर किए गए। अब यहाँ पे मैक्रो फोटोग्राफ में देखिए दोस्तों, सब्जेक्ट की डिटेलिंग वगैरह एकदम सही से कैप्चर करने की कोशिश Realme 11 5G के कैमरा ने की है। यहाँ पे एज डिटेक्शन वगैरह एकदम सही से मैक्रो फोटोग्राफ के अंदर Realme 11 5G के कैमरा ने की है। इस फोटोग्राफ में भी देखिए, अगर मैं जूम करके दिखाऊं तो यहाँ पे एज डिटेक्शन वगैरह Realme 11 5G के कैमरा ने मैक्रो फोटोग्राफ के अंदर एकदम सही से की है। चलिए दोस्तों, कुछ पोर्ट्रेट शॉट भी मैं आपको यहाँ पर Realme 11 5G के कैमरा के दिखा देता हूं। और पोर्ट्रेट शॉट तो दोस्तों एकदम माइंड ब्लोइंग आए हैं। ये कुछ पोर्ट्रेट शॉट है। अब इस फोटोग्राफ को देखिए दोस्तों, ये Realme 11 5G के पोर्ट्रेट मोड का इस्तेमाल करके लिया हुआ फोटोग्राफ है और मैं जूम करके दिखाऊं दोस्तों, यहाँ पे एज डिटेक्शन देखिए, एकदम कमाल का एज डिटेक्शन यहाँ पे Realme 11 5G के कैमरे ने कैप्चर किया है। और बैकग्राउंड को भी क्या सही ब्लर करने की कोशिश यहाँ पे Realme 11 5G के कैमरा ने की है। देखिए कुछ लोगों को ये बैकग्राउंड ब्लर थोड़ा अननेचुरल सा लग सकता है, पर यहां पे मुझे तो एकदम परफेक्ट बैकग्राउंड ब्लर यहां पे Realme 11 5G ने कैप्चर किया है, यही दिख रहा है इस फोटोग्राफ में। देखिए दोस्तों, अब यहां पे एज डिटेक्शन वगैरह आपको सही से दिखाई देगा। इसके अंदर एज डिटेक्शन एकदम परफेक्टली कैप्चर किया हुआ Realme 11 5G के कैमरा ने पोर्ट्रेट मोड के अंदर किया है, ये दिख ही रहा है। चलिए कुछ जूम फोटोग्राफ भी मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ। कोई स्पेशली टेलीफोटो लेंस तो Realme 11 5G के अंदर नहीं है, पर सॉफ्टवेयर का इस्तेमाल करके ही आप यहाँ पे जूम फोटोग्राफ कैप्चर कर सकते हो। तो ये कुछ फोटोग्राफ है। अब यहाँ पे देखिए ये 50% जूम करने के बाद लिया हुआ फोटोग्राफ है, तो डिटेलिंग वगैरह एकदम ठीक ठाक यहाँ पे जूम फोटोग्राफ के अंदर Realme 11 5G ने कैप्चर किए। इस फोटोग्राफ में देखिए ये एकदम 100% जूम करने के बाद लिया हुआ फोटोग्राफ है, तो यहाँ पे जरूर से इमेज क्वालिटी डाउन हुई है और हाँ थोड़े बहुत ग्रेन्स आपको जूम करने के बाद Realme 11 5G के कैमरा ने कैप्चर किए हुए दिखेंगे। चलिए कुछ अल्ट्रा वाइड शॉट भी मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूँ। तो स्पेशल कोई अल्ट्रा वाइड कैमरा तो Realme 11 5G के अंदर नहीं दिया गया है, पर सॉफ्टवेयर के अंदर ही आपको अल्ट्रा वाइड शॉट लेने का यहाँ पे ऑप्शन मिल जाता है। तो ये कुछ अल्ट्रा वाइड फोटोग्राफ्स है जो Realme 11 5G के कैमरा से कैप्चर किए गए। ये अल्ट्रा वाइड कैमरा का फोटोग्राफ है और ये मेन कैमरा का फोटोग्राफ है, और दोनों फोटो के अंदर उतना ज्यादा डिफरेंस तो मुझे दिखाई नहीं दे रहा है, पर मेन कैमरा के फोटोग्राफ में थोड़ा लाइटर टोन यहाँ पे ऐड करने की कोशिश Realme 11 5G का कैमरा करता है। और यहाँ पे अल्ट्रा वाइड कैमरा के अंदर देखिए दोस्तों थोड़े पंची कलर्स ऐड करने की कोशिश Realme 11 5G का कैमरा करता है, और पंची कलर्स हमेशा आंखों के लिए अच्छे होते हैं और सोशल मीडिया रेडी फोटोग्राफ्स हमेशा पंची कलर्स के साथ ही अच्छे लगते हैं। तो यहाँ पे डेफिनेटली मैं कहूंगा अल्ट्रा वाइड जो फीचर है Realme 11 5G के अंदर वो अच्छे से काम करता है। अब यहाँ पे भी देखिए दोस्तों, यहाँ पे भी देखिए कलर कैप्चरिंग वगैरह थोड़ी डार्क आपको यहाँ पे दिखेगी, और ये मेन कैमरे के अंदर देखिए थोड़ी फेंट आपको कलर कैप्चरिंग दिखेगी। तो no doubt ultra wide feature Realme 11 5G का सही से काम करता है। चलिए कुछ वीडियोस भी मैं आपको यहाँ पे Realme 11 5G के दिखा देता हूं जो हमने यहाँ पे कैप्चर किए हैं। तो ये दिन के वक्त लिया हुआ वीडियो है Realme 11 5G से, देखिए रियर कैमरा से लिया हुआ वीडियो है 108 मेगापिक्सल के। तो स्टेबलाइजेशन वगैरह आप यहाँ पे चेक कर पा रहे होगे, कुछ इस प्रकार की स्टेबलाइजेशन आपको यहाँ पे Realme 11 5G के मेन कैमरा से मिलती है। बाकी कलर कैप्चरिंग वगैरह एकदम सही लग रही है, डायनेमिक रेंज वगैरह ठीक ठाक यहाँ पे कैप्चर करने की कोशिश Realme 11 5G का कैमरा करते हुए मुझे दिखाई दे रहा है। उतना इंप्रेसिव तो मुझे नहीं लग रहा है, पर ठीक ठाक वीडियोस आप यहाँ पे कैप्चर कर ही सकते हो। चलिए स्लो मोशन वीडियो भी मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ। Realme 11 5G के कैमरा से आप कुछ इस प्रकार के स्लो मोशन वीडियो कैप्चर कर पाओगे। तो देखिए ठीक ठाक स्लो मोशन भी आप Realme 11 5G के कैमरा से कैप्चर कर पाओगे। कलर वगैरह कैप्चर यहाँ पे सही से बिल्कुल Realme 11 5G ने की है। स्काई का कलर, नीचे फोरग्राउंड का कलर हो गया, ठीक ठाक स्लो मोशन वीडियोस भी आप यहाँ पे कैप्चर कर पाओगे। चलिए कुछ जूम वीडियो भी मैं आपको दिखा देता हूँ Realme 11 5G के कैमरा से अगर आप जूम करते हो तो किस प्रकार की क्वालिटी आएगी ये आपके सामने। थोड़े ग्रेन्स तो यहाँ पे आ ही रही है, पिक्चर क्वालिटी यहाँ पे डाउन जरूर से Realme 11 5G के जूम वीडियो के अंदर हो रही है। तो कुछ इस प्रकार से फोटोग्राफ और वीडियोग्राफ आप यहाँ पे कैप्चर कर पाओगे। नो डाउट दोस्तों देखिए कुछ कुछ कंडीशन में Realme 11 5G का 108 मेगापिक्सल का कैमरा एकदम सही से काम करता है। हाँ, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आपकी कैमरा कैप्चरिंग स्किल कैसी है। अगर आप अच्छे फोटोग्राफर हो तो आप डेफिनेटली अच्छे फोटोग्राफ Realme 11 5G के कैमरा से कैप्चर कर पाओगे। आपके अगर Realme 11 5G के कैमरे के बारे में कोई भी सवाल हो तो नीचे मुझे कमेंट में जरूर से पूछे, मैं हर कमेंट का रिप्लाई करता हूं। और अगर आप TechBuro के ऊपर नए हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दो यार, ऐसे इंफॉर्मेटिव वीडियोस मैं हमेशा आपके लिए TechBuro के ऊपर लेकर आता रहता हूं। वीडियो अगर पसंद आए तो प्लीज लाइक और शेयर कर दो।
जय हिंद, वंदे मातरम।